Hey guys, this is me Aadya and you're watching my channel Exploring Delhi with Aadya. So आज जो मैं व्लॉग आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ वो है जोगीवाड़ा नई सड़क chandnichowk का। बहुत ज़्यादा लंबा नाम हो गया ना, डोंट वरी, अभी आपको आगे मार्केट में लोकेशन भी बता दूंगी। chandnichowk में ऑलरेडी मैंने बहुत सारे ब्लॉग्स कवर किए हुए हैं। वहाँ की जो फेमस बैंगल मार्केट है, वहाँ का फेमस फुटवेयर मार्केट है, बल्ली मरान, किनारी बाज़ार, श्री कृष्णा सूट मार्केट, कटरा लहसवान, कटरा नील, इन सब पर ऑलरेडी मेरे चैनल पर वीडियोस अपलोडेड हैं लोकेशन के साथ, कॉन्टैक्ट नंबर के साथ। तो अगर आपको अपनी शादी शॉपिंग इजी करनी है, उन सभी वीडियोस को एक बार चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। आप लोगों की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि आद्या ट्विनिंग ड्रेसेस दिखाइए, मदर डॉटर वाली, या मेंस के लिए एथनिक वेयर दिखाओ, कुर्ता पजामा, शेरवानी कहाँ मिल जाएगा और बॉल गाउन्स ये सब कहाँ मिल जाएंगे, ready to wear sari. So आज के व्लॉग में ये सब मैंने कवर किया है आप लोगों की रिक्वेस्ट पर, और ये व्लॉग रहेगा जोगीवाड़ा chandnichowk का। यहाँ पर कैसे पहुँचना है, लाल किला, chandnichowk मेट्रो स्टेशन दोनों नियर बाय हैं और 11 बजे लगभग ये मार्केट जो है, अ, लगनी शुरू हो जाती है। संडे को भी फ़िलहाल जब तक दिवाली है ये मार्केट आपको ओपन मिलेगी। फिर भी जब भी आप किसी शॉप पर विजिट करें, चाहे किसी का भी व्लॉग देख कर जाएं, जाने से पहले कॉल ज़रूर कीजिएगा। वेट वेट, आज सुबह ही मैंने आपके साथ में एकदम इंस्टाग्राम वाले प्योर के सूट्स का, अ, कलेक्शन शेयर किया है जो कि chandnichowk में सिचुएटेड है, तो उसका वीडियो भी आप ज़रूर चेकआउट कर लेना। दोस्तों, अगर आप दिल्ली की बेस्ट मार्केट्स और बेस्ट बजट शॉप्स के बिल्कुल लेटेस्ट वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरा यानी आद्या का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो आपको chandnichowk मेट्रो स्टेशन या लाल किला मेट्रो स्टेशन से एग्जिट करना है। सामने जो येलो बिल्डिंग मैंने आपको दिखाई, टाउन हॉल है। टाउन हॉल के बिल्कुल सामने आपको आना है। यहीं पर ना आपको ये ऊंचा सा झंडा भी, तिरंगा लगा हुआ दिख जाएगा, लेकिन अभी तिरंगा जो है वो गिर गया था किसी वजह से, तो पोल मैंने आपको दिखा दिया है। टाउन हॉल के सामने झंडे के बिल्कुल सामने वाली जो रोड है ये है नई सड़क। यहाँ पर अंदर आप ई रिक्शा से भी जा सकते हो और पैदल भी जा सकते हो। तो जब आप नई सड़क पर आएंगे, सीधे चलते चलते आपको आगे चल के दो रास्ते दिखेंगे आमने सामने। लेफ़्ट वाला जो है वो आपका मालीवाड़ा को जाता है और राइट वाला जो है वो आपका जोगीवाड़ा को जाता है। तो इस बार जो मैं आपको कलेक्शन दिखाऊंगी वो जोगीवाड़ा के दिखाऊंगी। मालीवाड़ा मैंने ऑलरेडी आपको दिखा दिया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इससे पहले कि मैं अंदर आपको जोगीवाड़ा में ले जाके शॉप्स दिखाऊं, नई सड़क पे कुछ बहुत ही अच्छी अच्छी शॉप्स मैं आपको दिखाना चाह रही हूँ जिन पर मेरी नज़र पड़ी और आप लोग कमेंट करके डिमांड भी करते रहते हो। तो एक ये शॉप मैंने आपको दिखाई है करण गारमेंट्स के नाम से। यहाँ पे आपको बच्चों के एथनिक वेयर काफ़ी अच्छे मिलेंगे। शादियों का सीज़न है तो यहाँ पर आपको नेट के लहंगे, वेलवेट के लहंगे, बॉयज़ के लिए, अ, आप देख सकते हो कुर्ते पजामे भी हैं, कोट पैंट टाइप भी आपको मिल जाएगा। तो छोटे बच्चे लाइक आप मान के चलो 11-12 साल तक के, तो यहाँ पे डेफिनेटली आपको अच्छे कलेक्शन देखने को मिल जाएंगे, ठीक है।
तो रेट वगैरह आप भैया से पूछ लेना, बहुत ज़्यादा वैसे नहीं होते, थोड़ी मोड़ी बार्गेनिंग भी करवा लेना। करण गारमेंट्स नाम से भैया की शॉप है। ये आप देख रहे हो सामने ननद भुजाई साड़ी एम्पोरियम का बोर्ड है बहुत बड़ा सा, बिल्कुल उसके सामने यहाँ पे बच्चों का ये छोटा सा शॉप आपको मिल जाएगा। और मैं आपको बता दूं फ़िलहाल संडे भी पूरा का पूरा chandnichowk आपको खुला मिलेगा, तो आप कभी भी जाके शॉपिंग कर सकते हैं। यही नई सड़क पर आपको एक अंकल जी के ब्लाउज़ की शॉप मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इनके पास में काफ़ी लेटेस्ट कलेक्शन आपको मिलेगा, जैसे कुछ सब्यसाची टाइप के ब्लाउजेज़ भी आपको मिलेंगे, स्लीव्स के साथ में चाहिए वो भी मिलेंगे, स्पेगेटी ब्लाउजेस सब कुछ मिल जाएंगे जो हम आपको लाजपत नगर में दिखाते हैं ना, उस तरीके का कलेक्शन। तो प्राइजेस अंकल जी के काफ़ी जेन्युइन है। संडे को भी इनकी शॉप ओपन रहती है, बट ये ऑनलाइन नहीं देते, तो उसके लिए आप प्लीज़ अंकल को फ़ोन करके कांटेक्ट मत कीजिएगा, ना डिस्टर्ब कीजिएगा। यहीं पर आप मैचिंग पेटीकोट्स ले सकते हो और बाकी जो थोड़े फैंसी वाले हैं नॉर्मल रेंज के भी आपको दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ के रेंज में मिल जाते हैं। पीछे यहाँ पर जो सीक्वेंस वाले मैं आपको दिखा रही हूँ, ये थ्री फोर्थ स्लीव्स के साथ में थे। आपको ऑप्शनल है, स्लीव्स आप बिना स्लीव्स के चाहते हो वो भी मिल जाएगा और स्लीव्स के साथ चाहिए तो वो भी मिल जाएगा। तो इसका प्राइस अभी मैं आपको बता दूँ, पहले आप अंकल जी की शॉप का कार्ड रख लीजिए, इसका आप साथ साथ स्क्रीनशॉट भी लेते जाइएगा, ओके। और बाकी जहाँ आपको प्राइजेस अच्छे लगे आप कंपेयर कीजिए, उसके बाद आप परचेज़ कर सकते हो, कोई ऐसी बात नहीं है। सो, इनके पास में ये स्लीव्स वाले ब्लाउजेज़ हैं जो मैंने आपको रेट बता दिया। कलर वगैरह काफ़ी सारे हैं, साइजेस भी इसमें आपको मिल जाते हैं। आ, सो अब मैं आपको सिर्फ इन्फॉर्मेशन के पर्पज़ से कुछ शॉप्स दिखा रही हूँ जहाँ पर कि आपको सिलाई मशीन मिल जाएगी। तो एक शॉप है यहाँ पे दत्ता स्यूइंग मशीन के नाम से और दूसरी शॉप है यहाँ पे सुदर्शन सुइंग मशीन के नाम से। इन शॉप्स पर आपको नए वाले सिलाई मशीन भी मिल जाएंगे, उनके पार्ट्स मिल जाएंगे, रिपेयरिंग होती है या नहीं उसके लिए आप कॉल कर लेना। तो सिलाई मशीन से रिलेटेड जो भी कुछ चीज़ें आपको चाहिए हो यहाँ पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। इसके रिगार्डिंग भी मेरे कुछ व्यूअर्स ने रिक्वेस्ट की थी कि नई सिलाई मशीन लेनी है कहाँ से लें, या आपको रिपेयर भी करवानी है अपनी पुरानी, तो आप बात कर सकते हो। सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए है ताकि आपको भी कल कोई पूछे सिलाई मशीन का काम कहाँ होता है तो आपको पता हो। तो अब मैं आपको लेकर आ गई हूँ जोगीवाड़ा में और फर्स्ट शॉप यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ श्री सिद्धि विनायक क्रिएशंस के नाम से। यहाँ पर आ, मैंने आपको स्टार्टिंग रेंज बता दी है और एक प्यारा सा पीस यहाँ लगा हुआ था ऑलरेडी और डिस्प्ले में, इसका प्राइस भी मैंने कोट कर दिया है। इनके पास कस्टमाइजेशन भी हो जाता है, इस तरीके के बॉल गाउन्स आपको मिल जाएंगे, कस्टमाइज़ भी हो जाएंगे। ये ऑलरेडी किसी का बना हुआ था जो यहाँ पर लगा हुआ है। आप इसे एंगेजमेंट में पहन सकते हो। आजकल तो pre wedding shoot, maternity shoot, पता नहीं क्या क्या होते हैं। सो उनके रिगार्डिंग आपको कुछ भी कस्टमाइज़ करवाना हो आप करवा सकते हो। इनके पास इसके अलावा जो इंडो वेस्टर्न ड्रेसेस होती है ना, धोती हो गए, कोट सेट्स हो गए या कुछ भी ऐसा श्रग वाला ड्रेसेस वगैरह, वो सब भी मिल जाता है। तो इनकी शॉप्स वैसे तो सेवन डेज़ ओपन है, फिर भी संडे को आने से पहले कहीं पर भी आप जाओ कॉल ज़रूर कर लेना।
ओके, क्योंकि मुझे नहीं पता आप ये वीडियो कब देख रहे हो, दिवाली तक तो है ही मार्केट में काफ़ी रश। संडे को जाने से पहले कॉल ज़रूर कर लेना। मैं बेसिकली इनके पास गई थी ये रेड वाली साड़ी देख के, बहुत ही सुंदर लग रही है ये प्योर चिनॉन के फैब्रिक में। इन केस आपका अभी तक करवा चौथ का कुछ फिक्स नहीं हुआ है, क्या पहन रहे हो और टाइम भी नहीं है, सो आप इस तरीके का कुछ रेडी टू वेयर ले सकते हो। और सबसे बड़ी बात, यहाँ पर आपको सिक्सटी तक का साइज़ मिल जाएगा रेडी टू वेयर में। ओके, एक बार आप कंफर्म कर लेना। बाकी भैया ने मुझे बताया था सिक्सटी तक का साइज़ मिल जाता है, क्योंकि वो खुद ही सब मैन्युफैक्चरिंग वगैरह करते हैं। इसके बाद ये शरारा में साड़ी का कॉन्सेप्ट है, शरारा ड्रेपिंग है। इसमें नीचे जो है आपको फ्लैपर्स मिलेंगे काफ़ी अच्छे, सीक्वेंस का फैब्रिक है पूरा। और प्राइस मैंने इसका कोट कर दिया जो भैया ने मुझे बताया एज it is quote कर दिया है, और ये ऑनलाइन भी प्रोवाइड करते हैं। तो अगर आप में से किसी ने यहाँ से ऑलरेडी शॉपिंग की हुई है, अपना जेन्युइन फीडबैक भी आप ज़रूर दे सकते हो। आ, कुछ साड़ी के न्यू कॉन्सेप्ट्स उन्होंने संभाल के रखे हुए थे जो कि मैं आपको दिखा रही हूँ। जैसे कि आप देख रहे हो जिमी चू का फैब्रिक है, ये पूरा रेडी टू वेयर साड़ी है, वन मिनट साड़ी जिसे आप कहते हैं। इसका जो ब्लाउज़ है बहुत ही सुंदर था एंड नो डाउट इसका ब्लाउज़ ब्लाउज़ ही मार्केट में पंद्रह सौ से दो हज़ार से नहीं, पंद्रह सौ दो हज़ार के अभी तो मैंने आपको दिखाया ना सोलह सौ में कैसा ब्लाउज़ मिल रहा है, तो ये हैंडवर्क वाला यार पच्चीस सौ तीन हज़ार का तो ब्लाउज़ ही होगा। हैंडवर्क का ब्लाउज़ है, बहुत ही प्यारा हैंडवर्क की बेल्ट्स आपको साथ में मिलती हैं और साथ में आपका ये ड्रेपिंग कॉन्सेप्ट है बहुत ही सुंदर। और इसमें शोल्डर पर भी आपको कुछ ना कुछ हैंडवर्क देखने को मिलेगा, जैसे ब्रॉच टाइप होता है तो ऐसा कुछ हैंडवर्क आपको देखने को मिलेगा। और ये जो आपको दिखाया मैंने ये शरारा कॉन्सेप्ट में है, ठीक है। सो प्राइस मैंने इसका भी यहाँ पर कोट कर दिया है। ब्लाउजेज सभी में आपको ऑलमोस्ट हैवी देखने को मिलेंगे। कलर्स वगैरह काफ़ी सारे हैं, लाइक्रा में भी है इनके पास, जिमी चू में भी है, और अभी मैंने आपको प्योर चिनॉन में दिखाई। तो जैसा भी जिसका टेस्ट है, बजट है, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ से परचेजिंग कर सकते हो। मैं जस्ट आप लोगों के कमेंट्स के बेस पे इस मार्केट में घूमती हूँ। आप लोग जो भी डिमांड करते हो वो सब मैं मार्केट में घूम घूम के जहाँ मुझे ठीक लगता है परमिशन लेके फिर आप लोगों को दिखाती हूँ। सो जिमी चू के फैब्रिक में ही ड्रेपिंग कॉन्सेप्ट बहुत ही प्यारा सा एक और दिखा रही हूँ मैं। ये भी आपका वन मिनट साड़ी रहेगा और भैया ने जैसा कि बताया है सिक्सटी तक का भी साइज़ यहाँ पर अवेलेबल है। तो अगर आप हेल्दी हैं, प्लस साइज़ है, तो भी आपको अपने मतलब का कुछ ना कुछ यहाँ पर ज़रूर मिल जाएगा। तो इसका भी प्राइस मैंने कोट कर दिया है। सिंगल भी पीस आप यहाँ पे घर बैठे मंगवा सकते हैं। कलर कॉन्सेप्ट्स वगैरह कुछ और कस्टमाइज़ करवाना है वो सब हो जाएगा। तो जब आप जोगीवाड़ा में आएंगे तो यहाँ पे बीचों बीच एक मंदिर है बहुत ही फेमस सा, बिल्कुल उसके सामने भैया जी की शॉप आपको मिल जाएगी, ठीक है। आउटर लुक मैंने आपको दिखा दिया है। बाकी आप किसी भी मार्केट से कुछ भी खरीदो, अपने विवेक बुद्धि का प्रयोग करके ही खरीदना। सो इस मंदिर से थोड़ा सा मैं आपको आगे लेकर चलती हूँ। यहाँ पर मैंने शोरूम में बाहर ही काफ़ी क्यूट बेबी ड्रेसेस देखी थी। देन मैं भैया की शॉप पे गई, उनसे बात की तो पता चला कि यहाँ पे आपको ट्विनिंग ड्रेसेस मिल जाएंगी, बेबी और मम्मा वाली। इसके लिए आप लोगों ने मुझे कई बार कमेंट्स किए हुए हैं। सो भैया जी ने मुझे बताया कि he is the only person in chandnichowk जो कि कस्टमाइज़ करते हैं क्वालिटी के साथ में, एंड नो डाउट क्वालिटी है। अभी फर्स्ट जो पीस आप देख रहे हैं ये ऑलरेडी किसी कस्टमर का बना हुआ है। इनकी दो डॉटर्स हैं तो छोटा साइज़ भी आपको सेम फ्रॉक में मिलेगा और इसका वर्क क्वालिटी देख सकते हो कितना प्यारा है। इसे चाहे जैसे मर्जी आप रख दो, इसकी शेप बिल्कुल भी जो है डिसफिगर नहीं होगी। इसका कैन कैन, इसकी स्टिचिंग बिल्कुल एज इट इज़ रहने वाली है। अभी भैया मुझे इसका बड़ा साइज़ दिखाएंगे। जो छो, दोनों छोटी बेबीज़ हैं उनमें एक छोटी है एक बड़ी है, तो अलग-अलग दोनों के साइज़ की ये फ़्रॉक उन लोगों ने कस्टमाइज़ करवाई है। ये देख सकते हो आप कितना प्यारा, बिल्कुल मैचिंग। ट्विनिंग का मतलब ही यही है, मतलब इतनी अच्छी फिनिशिंग के साथ में ये दोनों बेबी गर्ल्स की फ़्रॉक हैं। यहाँ पे बॉयज़ के मतलब का तो मुझे कुछ नहीं दिखा क्योंकि शॉप का नाम ही मॉडर्न बहू है। ऊपर मैंने इनका नंबर भी कोट कर दिया है। और ये देखिए, ये मम्मा की एंट्री हो गई, मम्मा गाउन की। सो ये भी बहुत ही सुंदर है। इसमें भी ऐसा नहीं है कि चलो बच्चों का है तो थोड़ा फ्लेयर कम कर दिया, कुछ नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। बिल्कुल उसी का हूबहू इन्होंने अच्छी क्वालिटी के साथ में same fabric same heavy work के साथ में ये गाउन तैयार किया हुआ है। तो मदर वाले जो गाउन्स हैं वो भी जाहिर सी बात है कस्टमाइज़ ही होंगे, तो कस्टमाइजेशन में ही जो रेंज है वो मैंने यहाँ पे लिख दिया है। बच्चों वाली भी मैंने आपको बता दिया है। और जब आप शॉप पर जाओगे ना, बच्चों वाले भी कई कॉन्सेप्ट्स आपको ऑलरेडी रेडी मिलेंगे। जैसे कि एक प्यारा सा पीस मैं आपको दिखा रही हूँ, भैया ने इसे ऐसे रखा, वैसे रखा, ऐसे घुमाया, वैसे घुमाया, उसके बावजूद आप देख सकते हो मतलब स्टिचिंग इतनी बढ़िया है, इतना प्यारा, क्या बोलूँ मैं, इतनी प्यारे तरीके से इसमें मेहनत की गई है। जैसे कुछ आर्टिफिशियल चीज़ हो, जैसे हम कोई प्लास्टिक की चीज़ यूज़ करते हैं, कोई रबर की चीज़, उसे जैसे मोड़ लो जैसे तोड़ लो वैसे ही रहेगा। तो ये भी कुछ उसी तरीके का है। फ्लेयर आप इसका देख सकते हो, कलर डिज़ाइनिंग बहुत अच्छी है। और जितना ये ड्रेस बाहर से खूबसूरत है उतना ही अंदर से भी है, क्योंकि इसमें अंदर भी जो लाइनिंग है या जो कैन कैन है वो बिल्कुल भी बच्चों को इरिटेट करने वाली, चुभने वाली नहीं है। मतलब आप भी कंफर्टेबल और आपका बच्चा भी कंफर्टेबल सेम आउटफिट में। अब यहाँ पर एक शो स्टॉपर रॉयल पीस मैं आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल एक्सक्लूसिव पीस है भैया की शॉप का। और इस तरीके के पीसेस जो हैं वो भैया ने बताया कि कुछ ही तैयार होते हैं और सेम चीज़ कभी दोबारा नहीं बनती। अब ये जिसका भी है ये ऑलरेडी जा चुका है, लेकिन अगर आपको ऐसा कुछ पीस चाहिए तो वो कस्टमाइज़ होकर बन जाएगा। ओके, जो भी कलर, जो भी डिज़ाइन, इंस्टाग्राम से आप कुछ भी वेस्टर्न में ऐसा गाउन वाउन में उठा के ले आओ, भैया उसे कस्टमाइज़ कर देंगे, वो भी आपके बजट में, बिल्कुल आपके फिटिंग का, राइट। सो ये आप देख सकते हो पूरा रिंग वाला बॉल गाउन है। जितना देखने में हैवी लग रहा है बहुत लाइट वेट है। इसकी लाइक फिटिंग, स्टिचिंग और जितना भी इस पर हैंडवर्क हुआ है ना, बहुत ही मार्वलस पीस है। अभी मैं आपको इसका बैक दिखा देती हूँ, इसका फ्लेयर आप देख लो, कलर तो है ही बहुत डिसेंट। फ्रोज़न मूवी जो एनिमेशन की है उसमें कैरेक्टर्स ने जैसी फ्रॉक पहनी होती है, ये इवन उससे भी ज़्यादा खूबसूरत है। तो इसमें भैया ने बताया कि जितने भी गाउन्स इनके रहते हैं ना, पीछे उसमें एडजस्टमेंट के लिए दिया रहता है, कोई ऐसा हो क्या जिप नहीं रहती है, वो एडजस्टमेंट के लिए रहता है। अभी हम आपको दिखा भी देंगे। ये देखिए, बैक में भी इतना प्रिटी हैवी है, इतना बड़े साइज़ का बो लगा हुआ है। तो आप ऐसा या इससे हल्का बनवाना चाहते हो, इससे और ज़्यादा हैवी बनवाना चाहते हो और कोई ट्रेल वाला गाउन बनवाना चाहते हो, कुछ भी, वो सब इनकी शॉप पर कस्टमाइज़ होकर आपके लिए बन जाएगा। एंड पूरी दुनिया में कहीं पर भी आपको वो सिंगल पीस आपके तरीके का तैयार हुआ मिल जाएगा। सो, भैया के मैं फिर फर्स्ट फ्लोर पे गई जस्ट टू सी कि और हमारे को बजट में क्या मिल सकता है। सो, यहाँ पे मुझे एक बहुत ही खूबसूरत सा ब्राइडल गाउन देखने को मिला। मैंने जस्ट भैया से बोला ही कि भैया इसमें आप ट्रेल भी बना देते हो। सो he said कि ये ट्रेल वाला ही है, तो आप आप इसका ट्रेल देखो यार। मतलब ऐसे ऐसे पीसेस आप किसी पर्टिकुलर बुटीक में भी बनवाओगे ना तो कई बार वो फिनिशिंग नहीं आती है। जो ड्रेस आप कस्टमाइज़ करवाना चाहते हो वो बहुत क्लियर होती है आपके माइंड में, है ना, बट कोई उसे समझ जाए और बिल्कुल हूबहू उसे रियलिटी में उतार दे तो उससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। सो मॉडर्न बहू जो भैया का मुझे स्टोर लगा वो कुछ इसी तरीके का है। तो ये ट्रेल वाला गाउन है पूरा, आप देख सकते हो, इतना प्यारा ये थ्री डी में पूरा लेसेस इस पर लगा हुआ है। सो, अगर आप इंडियन वेडिंग में इंडियन बहू हो तो आप इसे रेड में भी कस्टमाइज़ करा सकते हो, पेस्टल शेड में, किसी में भी। और मेरा तो सारा का सारा जो ध्यान था वो बेबी फ्रॉक्स पे था। ये सारी ही बहुत खूबसूरत है। ऑलरेडी यहाँ पर कुछ जो है रेडी थी जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। इनमें ना आपको साइजेस वन ईयर से स्टार्ट हो जाते हैं। कई लोग होते हैं ना बेबी का फर्स्ट बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं, सो फर्स्ट बर्थडे पे ही उसको अगर आपको कुछ ऐसा बॉल गाउन पहनाना है तो वो भी यहाँ पर बन जाएगा। वन ईयर टू लेके जिस भी एज ग्रुप का बनवाना चाहो। एक प्यारा सा यहाँ पे लेवेंडर शेड का पीस ऑलरेडी था। इसका रेंज मैंने भैया से पूछा, जो ये एक सिंगल पीस था जिस भी एज ग्रुप का, सो ये प्राइस उन्होंने मुझे बताया था। तो मुझे जहाँ तक लगता है ये छः सात साल तक की बेबी के अकॉर्डिंग था। तो ऐसा अगर आप किसी बड़े साइज़ में भी बनवाना चाहते हो अपने लिए, अपनी वेडिंग में भी पहनने के लिए, या अपने रिसेप्शन में, प्री वेडिंग शूट में, मैटरनिटी शूट में, जिसमें भी कुछ भी आप ऐसा कस्टमाइज़ करवाना चाहते हो, इंस्टाग्राम से कुछ भी आप ला दो, वो भैया जो है रियलिटी में आपको बना के दे देंगे। बस थोड़ा सा टाइम देना होगा, कम से कम भी एक महीने आप मान के चलो, तो कम से कम आपको इतना टाइम बड़ों के लिए, एडल्ट्स के लिए तो कम से कम देना ही होगा। और यहाँ पे ये देखिए, ये नॉर्मल रेंज का गाउन यहाँ पर स्टार्ट हो जाता है। अगर आपको बहुत ज़्यादा फ्लेयर और ये सब नहीं चाहिए तो ये नॉर्मल रेंज का आपको मिल जाएगा। और इसमें भी कुछ ना कुछ आप कस्टमाइजेशन चाहते हो करवा सकते हो। कुछ ऐसा आपको विंग्स वाला स्लीव्स लगवाने हैं, बटरफ्लाई पैटर्न, कुछ भी करवाना है, वो सब यहाँ पर हो जाएगा। तो ये सारे बेबी गर्ल्स के बॉल गाउन्स हैं। यहाँ पे जो प्राइजेस मैंने कोट किए हैं ये इस एक बॉल गाउन का ही है फ़िलहाल जो मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। जब आप जाओगे, एज ग्रुप बताओगे, बच्चे का साइज़ बताओगे, तो उसके हिसाब से फैब्रिक क्या बनवाना चाहते हो, वेलवेट में, सीक्वेंस में या नेट में, उसके हिसाब से प्राइजेस डिसाइड होंगे। बट the thing is कि ये चीज़ ट्विनिंग ड्रेसेस का फाइनली मुझे कुछ मिला। आप लोग कब से डिमांड कर रहे थे मुझे, <laughs> मैं बता भी नहीं सकती, ठीक है ना। मैंने लाजपत नगर में आपको शॉप दिखाई थी, बट वहाँ पे सिर्फ एथनिक मिलता है, कुर्ती प्लाजो, कुर्ती शरारा, सिर्फ एथनिक, ऐसा गाउन वगैरह वहाँ पे मुझे कोई शॉप मिली नहीं कस्टमाइजेशन वाली।
सो, इसमें कलर्स वगैरह बहुत सारे हैं बेबी गर्ल्स के लिए, मेल्स के लिए यहाँ पे कुछ ऑप्शन मुझे नज़र नहीं आए। बाकी आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए भैया की शॉप पर आप आ सकते हो। और भैया ने बोला है कि आप उन्हें कॉल मत कीजिएगा, बेटर कि आप उन्हें व्हाट्सएप कीजिए। व्हाट्सएप करोगे तो उनकी सारी इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी आप तक पहुंच जाएगी। लोकेशन, एड्रेस, कैटलॉग जो भी रहता है भैया का वो सब आपको ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। यहाँ पे ऑलरेडी ना आपको कुछ ना कुछ ड्रेसेस, वन पीस, गाउन्स या हल्दी मेहंदी की रस्मों में पहनने के लिए कुछ ना कुछ आउटफिट सेल में लगे मिलेंगे और ये भी सिंगल सिंगल होते हैं। अब ये जो मैं वीडियो में दिखा रही हूँ ज़रूरी नहीं है कि भैया के पास में हो, लेकिन जब भी आप शॉप पर आओगे कुछ ना कुछ आपको सेल के आइटम मिल जाएंगे, जो कि वैसे आप फैब्रिक लेके भी स्टिच करवाते हो तो काफ़ी महंगा पड़ सकता है आपको। तो जैसे आप ये देख रहे हैं काफ़ी अच्छे फ्रिल में है पूरा मोरनी ब्लू कलर का गाउन और ये पूरा जरकन का वर्क है ए टू जी जितना देख रहे हैं, ठीक है। सो फ्लेयर भी काफ़ी अच्छा है, प्राइस मैंने कोट कर दिया है। ऐसा या इससे अच्छा कुछ और हैवी फ्लेयर में, कम काम में, हैंडवर्क में जो भी आप करवाना चाहते हो वो यहाँ पर हो जाएगा। तो इसमें मैं आपको येलो दिखा देती हूँ क्योंकि येलो तो मुझे लगता है शायद ही कोई फेस्टिव है जो येलो कलर को बिना छुए निकल जाता हो, हो ही नहीं सकता। येलो तो मेन कलर है ही। तो इसमें भी अलग-अलग डिज़ाइनिंग आपको मिल जाएंगी और अगर आप प्लस साइज़ में भी हो तो प्लस साइज़ में भी कस्टमाइजेशन आप लोगों के लिए हो जाएगा। फ़िलहाल ये वाले सिंगल सिंगल पीसेस रहते हैं आपके साइज़ के अकॉर्डिंग, अगर है तो आप ले जाना, आपके, अ, रेट को, आपके बजट को सूट करता है तो आप ले जाना। जैसे आप ये देख रहे हो येलो कलर का बहुत सुंदर गाउन है, पूरा नेट का, नीचे आप इसमें सीक्वेंस वाला फैब्रिक देख रहे होंगे और अंदर मतलब जो पैडेड है सारा, फिटिंग वगैरह काफ़ी अच्छी है। सो इसका भी प्राइस मैंने यहाँ पे कोट कर दिया है। भैया की शॉप जोगीवाड़ा में मिलेगी। अभी जो मैंने आपको मंदिर दिखाया, भैरव मंदिर है शायद। सो बस एक सीधी सी गली है, आराम से आपको भैया की शॉप मिल जाएगी। बहुत ऑलरेडी फेमस है और इतना प्यारा कलेक्शन डिस्प्ले में लगा होता है ना कि आप इनकी शॉप को चाह के भी इग्नोर नहीं कर पाओगे। मैं भी रुक गई थी वो बेबी फ्रॉक्स देख के। मैं जब इनकी शॉप पर कवर कर रही थी तो मुझे लिटरली ऐसा लग रहा था कि मैं किसी ड्रीम लैंड में आ गई हूँ। ये देखो इतना सारा बहुत कुछ है जो कि मैंने आपको दिखाया भी नहीं है, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। सो बस मैंने थोड़े हाईलाइट दे दिए हैं। जिम्मी चू का भी गाउन देखो यहाँ पे ऑलरेडी किसी का ऑर्डर का बना हुआ, अ, डिस्प्ले में लगा हुआ था जिसकी फिनिशिंग होने बाकी थी। तो ऐसा कुछ भी आप चाहते हो बनवाना वो सब भैया की शॉप पर हो जाएगा। बाकी कॉन्टैक्ट आप पर्सनली कीजिएगा। अगर आप संडे को जाओ कॉल एक बार कर लेना ज़रूर जाने से पहले। वैसे सुबह ग्यारह बजे भैया की शॉप ओपन हो जाती है, शाम के सात बजे तक। सो ये इनका शॉप का कार्ड है। ऑलरेडी भैया के बहुत सारे वीडियोस यूट्यूब पर हैं, उन्होंने बताया, तो आप सर्च करके मॉडर्न बहू के नाम से चेकआउट कर सकते हो और इनके इंस्टा को भी फॉलो कर सकते हो लेटेस्ट वैरायटी के लिए। कुछ इस तरीके से भैया का आउटर लुक है। देखो मैंने बताया ना, इतना प्यारा कलेक्शन भैया का ऑलरेडी डिस्प्ले में रहता है कि आप उसे इग्नोर कर ही नहीं सकते ए टू जी। ओके, सो ये है मॉडर्न बहू जी का। इसके बाद अब आपको मैं कुछ दिखा देती हूँ।
मेल्स के लिए, क्योंकि मेल्स की शॉपिंग बड़ी ही कम रहती है मेरे वीडियोस में, I know. M B fashion नाम से एक मैंने शॉप देखी। बेसिकली इनका डिस्प्ले नीचे सीढ़ियों से ही शुरू हो गया था, काफ़ी अच्छा, तो मुझे लगा ऊपर जाना चाहिए। इनके पास शेरवानी की जो स्टार्टिंग है वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ से हो जाती है। इसके अलावा इनके पास में आ, आपको कुर्ते, जैकेट्स, ये सारे सेट्स वगैरह मिल जाएंगे। शेरवानी की स्टार्टिंग मैंने आपको बता दी है। और अंदर पैर रखने की जगह नहीं थी, देख सकते हो ऑलरेडी, मतलब बहुत कुछ ना ऐसे रैक्स रैक्स लगे हुए थे, उनमें सारा कलेक्शन, और लोग भैया लोग यार शर्ट उतार उतार के ट्राई कर रहे थे, ऐसा अच्छा नहीं लगता ना मैं चली जाऊँ कैमरा लेके। सो अभी बस मैंने आपको इतना सा हाईलाइट दे दिया है। आ, ये भी जोगीवाड़ा में सिचुएटेड है, जाने से पहले कॉल कर लेना और जो भी आपको पूछना है पूछ लेना। इसके बाद जोगीवाड़ा में बस मैं यूँ ही आगे भटक रही थी, फिर से मुझे एक शॉप मिली यहाँ पे जुनैद ज़री आर्ट करके। तो इनका भी जो मेन है स्टोर वो फर्स्ट फ्लोर पे जाके पड़ता है, बट बाहर भी भैया के पास में पेस्टल शेड में गर्लिश लहंगे वगैरह काफ़ी कुछ है। संडे को ये बंद रखते हैं, तो संडे को आप अवॉइड कीजिएगा यहाँ पे आना। इनके पास में भी वही सब कस्टमाइजेशन वगैरह हो जाता है, अब मन करे तो आप ऊपर जाके चेकआउट कर सकते हो। अभी एक और बहुत अच्छी सी आपको मैं शॉप दिखाती हूँ। इनके लहंगे कलेक्शन काफ़ी मुझे पसंद आए। नगीना फैशन नाम से भैया की शॉप है और छोटी शॉप नहीं है ये, ये तो इनका सिर्फ एक जोगीवाड़ा में ग्राउंड फ्लोर पर डिस्प्ले है। मेन इनका जो पूरा गोदाम है, पूरा स्टोर है, वो अलग जगह पर है। फ़िलहाल तो यहाँ पर जो डिस्प्ले था वो भी बहुत ही खूबसूरत है, देख सकते हो आप। इसमें जॉर्जेट के भी फैब्रिक में है, सिल्क में भी है, पीछे वेलवेट में भी है, जिमी चू फैब्रिक में भी लहंगे हैं, सारे ही एक से बढ़कर एक है। सो ये जो आप देख रहे हो पीच कलर का मैं टच कर रही हूँ, मुझे लगा जैसा टिश्यू फैब्रिक है बट ये ऑर्गेन्जा था। सो ये फ्यूशिया पिंक वाला मैंने पता किया, इसका रेट भैया ने फाइव थाउजेंड कोट किया है और इसका वर्क आप देख सकते हो। कैन कैन सभी में काफ़ी हैवी था एंड ये साइड से स्टिच करके भी देते हैं आपकी कमर के अकॉर्डिंग। दूसरी तरफ इन्होंने सारे ब्राइडल अपने डिस्प्ले में लगाए हुए थे। इसके बारे में तो देश का बच्चा बच्चा जानता है, ये नेशनल लहंगा घोषित कर देना चाहिए यार, क्योंकि कोरोना से ज़्यादा आंधी तो इस लहंगे की चली थी। किसी बहुत फेमस फिल्म स्टार ने इस लहंगे को नहीं पहना जबकि, बट ये डिज़ाइन ही ऐसा है कि अच्छे अच्छों को याद रहेगा। इसके पीछे जो आप देख रहे हो ये भी मल्टी कलर शेड में रहेगा आपका। प्राइस एक एक करके मैंने कोट कर दिया है और अंदर जब आप शॉप में जाओगे तो भी आपको एक से बढ़कर एक डिज़ाइनर लहंगे मिलेंगे, जो आपका नाइन थाउजेंड माइक्रो वेलवेट रहता है, ऑर्गेन्जा है, जिमी चू है, जॉर्जेट है, इतना सारा कलेक्शन अंदर आपको मिलेगा। जबकि ये भैया का जो मेन गोदाम है, जो मेन स्टोर है, उसका वन परसेंट है। तो इनका भी आप इंस्टाग्राम फॉलो कर सकते हो, नगीना फैशंस के नाम से है। अब यहाँ पे पर्पल लहंगा दिख गया तो भाई इनका हालचाल तो पूछना बनता है ना सबसे पहले।
सो इसका प्राइस मैंने आपको बता दिया, जिमी चू के फैब्रिक पे था ये। सभी का फ्लेयर बड़ा है, जैसे बाहर भैया ने डिस्प्ले लगाया था ना उसी तरीके का, हैवी कैन कैन वाले। सो ये भैया जी का कार्ड है और इस पर दोनों साइड में ये कैमल ऊँट क्यों बने हुए हैं मुझे नहीं पता, अगर आपको कुछ लॉजिक समझ आ रहा है तो कमेंट कर सकते हो। और मेरी दिखाए हुए किसी भी शॉप से अगर आपने प्रीवियसली कोई परचेजिंग की हुई है तो अपना जेन्युइन फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा, चाहे आप इंटरनेशनल कस्टमर हो या डोमेस्टिक। तो ये भैया का छोटा शॉप देख के भाग मत जाना भाई, ये बस इन्होंने जोगीवाड़ा में ग्राउंड फ्लोर पर ले रखा है, मेन स्टोर पर वो आपको लेके जाएंगे और भी हैवी कलेक्शन आपको दिखाएंगे। सो ये इनका है इंस्टाग्राम पेज नगीना फैशन के नाम से, ठीक है। इनके जो भी रील्स पोस्ट वगैरह आते हैं वो आप अपडेट रह सकते हो इनको इंस्टा पे फॉलो करके। सो इनकी शॉप से जब मैं बाहर निकली तो एक मुझे पुराना सा बोर्ड दिखाने का मन किया, नो, यहाँ पे एक प्यारा सा कार्ड मैं आपको दिखा रही हूँ पर्पल कलर का, शुभ लक्ष्मी नाम से भैया जी की शॉप है। अब अंदर ऑलरेडी कस्टमर्स थे बट मैं तो यहाँ पर शेरवानी देखकर आई थी क्योंकि आप लोगों की डिमांड थी मेंस कलेक्शन कहाँ पर मिलता है। तो जो एमबी वाली मैंने आपको शॉप दिखाई वहाँ पर भी आपको मेल्स के लिए मिल जाएगी और यहाँ पर भी आपको मेल्स के लिए कलेक्शन मिल जाएगी। कोट पैंट्स चाहिए या कुर्ता पजामा, वेस्ट कोट, वो सब मिल जाएगा। इनके पास में भी जो शेरवानी की स्टार्टिंग है वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ से हो जाती है। और ये कश्मीरी एम्ब्रॉयडरी वाली मुझे बहुत सुंदर लग रही थी, देख सकते हो फिनिशिंग बहुत अच्छी है और कपड़ों ने भी कपड़े पहन रखे हैं, अच्छी बात है क्योंकि मार्केट में काफ़ी धूल पॉल्यूशन होता है तो इससे वर्क ख़राब हो जाता है। आ, ये वाला बड़ा ही मुझे प्यारा सा लगा, जैसे विवाह मूवी में शाहिद कपूर ने पहना था ना, कुछ ऐसा लग रहा था। ये पूरी हैंडवर्क में है, दबके ज़रदोज़ी वेलवेट के इसमें पैचेस हैं, देख सकते हो। कलर बहुत ही डिसेंट है और इसका प्राइस सुन के I was amazed क्योंकि यार इतना प्यारा हैवी पीस हैंडवर्क में इस प्राइस में it was like next to impossible. मुझे थोड़ा डाउट तो हुआ कि भैया वीडियो बनाने के लिए तो ऐसे प्राइस नहीं बता रहे, बाकी यार देखो आप खुद ही फ़ोन करके पूछ लेना, मैंने जेन्युइनली वही प्राइजेस कोट किए हैं जो उन लोगों ने मुझे बताए हैं, ठीक है। तो आप जो भी चीज़ कहीं पे भी शॉप पे विज़िट करना चाहो स्क्रीनशॉट लेके भेज देना बेशक व्हाट्सएप पे कि भैया ऐसी ऐसी चीज़ आपके पास इतने की मिल जाती है, ठीक है, तो ही विज़िट करना। तो यहाँ पे एक डार्क ब्लैक कलर में वेलवेट की शेरवानी है, वो भी मैंने आपको दिखा दी। उन्होंने बताया कि इनके पास वो हैरम पैंट्स और इंडो वेस्टर्न टाइप के सब कुछ मिल जाते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे भी ट्राई कर सकते हो, विज़िट कर सकते हो। ये भी जोगीवाड़ा में ही सिचुएटेड है। जोगीवाड़ा मालीवाड़ा दोनों आमने सामने है। तो मैं भैया से पूछ रही थी कि कोई कस्टमर आएगा चाय पानी पूछोगे ना, तो वो कह रहे थे कि हाँ पूछेंगे। तो जोगीवाड़ा में ही मैंने आपको बता दिया, स्टार्टिंग में जब आप एंटर करोगे, स्टार्टिंग में एंटर करोगे, स्टार्टिंग में ही तो एंटर करोगे, तो बिल्कुल स्टार्टिंग में ही ना आपको तीन से चार यहाँ पे मैचिंग सेंटर टाइप की दुकानें मिल जाएंगी, जहाँ पर पेटीकोट और ब्लाउजेस की काफ़ी सारी शॉप है। बस यही जोगीवाड़ा की पहचान है, बाकी लोकल लोग आपको बिल्कुल पूरी तरीके से गाइड कर देंगे। इसके सामने जो गली है सीधा वो मालीवाड़ा की है और पंडित जी मैचिंग सेंटर भी है यहाँ पे, इसको भी आप लैंडमार्क समझ सकते हो। और खाने पीने के लिए तो बहुत ही सारे ऑप्शंस है, उसकी कोई कमी नहीं है। सो इस ब्लॉग को मैं यही ख़त्म कर रही हूँ। चलो कमेंट करके फटाफट और बताओ chandnichowk में आपको क्या क्या देखना है।
एक एक करके सबकी फरमाइशें मैं अपने चैनल पे पूरी कर दूंगी। स्टे ट्यून्ड। और शादी शॉपिंग, दिवाली शॉपिंग से रिलेटेड ऑलरेडी बहुत सारे मेरे चैनल पर वीडियोस हैं, तो उन्हें भी चेकआउट करना।